आप सभी को नमस्कार मित्रों हम लोग इन दिनों अलका सरावगी जी पर यह संबाद कर रहे हैं यह एकागर कर रहे हैं आज इस एकागर की तीसरी कड़ी है और इसमें हमारे साथ कभी यतीश कुमार जी उपस्थित है वे अलका जी के उपर्न्यासों पर बात करेंगे और खास तोर से उपर्न्यास के साथ शहर का जो अंतर संबंध है उस पर भी चर्चा होगी अलका सराबगी जी का पहला उपर्न्यास कली कथा वाया वाइपास या फिर मिल्कुल नवीनतम उपर्न्यास की भी हम बात करें कुलकुशन का नाम दर्ज कीजिए और इस बीच आए उनके कुछ और जो उपर्न्यास हैं इन सब में कलकता कुलकाता किस तरह उपस्थित है उसकी कहानिया उसके बाजाब उसके लोग उन लोगों की आवारगी पिर्टियों की कहानी विस्थापितों की कहानी उन विस्थापितों की जिनके पुरवज कहीं और से पिराजस्थान से हरियाना से कहीं और से कलकता में कॉलकाता में जाकर बसे या वे लोग जो कुछ बेहतर हो जाने की स्थिति में आर्थिक और स्ट्रेक्शन दिश्टिकों से तो उन पिर्धियों से भी कई लोग भारत स उन सब की कहानिया इनके अलग-अलग उपर न्यासों में हमें कहीं न कहीं पढ़ने को मिलती है जानकी दास्तेजपाल मैंशन में भी हम इस बात को देखते हैं तो कई तरह से इस विशय पर चर्चा हो सकती है यतिश्कुमार जी अपने तहीं इस विशय पर बात करेंगे और वे जिस तरह से पुस्तकों की काव्यात्मक समिक्षा के लिए जाने जाते हैं तो आज इस अवसर पर वे अलका जी के पहले उपर न्यास पर की गई अपनी काव्यात्मक समिक्षा का अपनी कविता का भी पाठ करेंगे मगर मित्रों उनको बुलाने से पूर आज हम लोग अशोक सिक्षरिया जी को याद करते हैं उनकी इस मिर्थी को नमन करते हैं क्योंकि आज ही के दिन वर्ष 2014 में उनका दिहान्त हुआ कोलकाता में ही हमने गत वर्ष ही उन पर एकाग्र भी किया था और मुझे लगता है कि गत वर्ष भी क्यों कहें इसी वर्ष जनवरी 22 में इस वर्ष के सुरुवात में हमने उन पर एकाग्र किया था जिन में अशोक बाजबेई जी अर्विंद मोहन जी प्रियाग शुक्ल जी सुधा अरोडा जी अलका सराबगी जी शर्मिला जालान संजय भारती और तमाम लोग उनसे जुड़े हुए उनके निकट के लोग उसमें अपनी और से अपनी बात रखे थे उन्हें याद किये थे हम यह भी जानते हैं कि अलका सराबगी जी ने सामाईक वारता के उस अंग का संपादन किया जो अशोक सिक्सरिया जी पर केंद्रित रहा इसकी भी चर्चा कल शर्मिला जालान जी ने अपने वक्त अबे में की जन्वरी फरवरी 2015 का वहां आंक सामाईक वारता का अशोक सिक्सरिया जी की इस मृति में निकाला गया जिस पत्रिका के साथ वे शिद्दत के साथ दिवानगी के साथ जोड़े रहे अशोक सिक्सरिया एक असमग्र छवी में अलका जी ने कई कई तरीके से उन पर अपनी बात रखी है एक छुड़ा सा हिस्सा मैं यहाँ पर परसंगवश रखरा चाहता हूं क्योंकि अलका जी जिस तरह से अशोक सिक्सरिया जी को अपना गुरु मानती रही है जिस तरह से उनके सानिध्ध में उनके लेखक का पलवन हुआ है और कई ऐसी बातें जो बहर जरूरी होती हैं किसी लेखक के लिए तो उन सब की ऐसी कई यादे हैं जिन पर गाहे बगाहे अलका जी बात करती रही है फिलहाल यह एक आगर अलका जी पर है एक छोटा सा हिस्सा उसी संपाद किये से यहाँ पर रखता हूं और फिर हम यतीश कुमार जी को बुलाएंगे अशोक सिक्षरिया जी के बारे में अपने उस संपाद किये में अलका जी लिखती हैं कोट अशोक जी ने शब्द जीवी दुनिया में बहुत लोगों को बहुत कुछ बनाया पर बनाने की जादूई कला उनके पास ऐसी थी कि न तो बनाने वाले को अहसास कि वह कुछ बन रहा है और ना बनने वाले को कि कोई उसे गढ़ रहा है आँख वाले को देखने कि आँख क्या सहज ही दी जा सकती है कोई देखता तो यही लगता कि वह शिश्च हैं और सामने वाला गुरू और फिर वह इस अंक की बात करती हैं सामाइक वारता के उस अंक की बात करती हैं यह कि इस तरह इस अंक की तैयारी की गई और ऐसी कई चीजें यहाँ पर अलकाजी खोलती चलती है क्रमशा कि छुटा सा कुछ एक बात के और पढ़ते हुए हम यतिर जी के पास चलेगे और उन्हें अलकाजी पर सुनेगे अलकाजी लिखती हैं अशोक सिक्सरिया को लेकर कि साधारन से साधारन बाद पर ऐसी बाल सुलब उत्सुकता दिखाते जैसे खुद एकदम घोंगा बसंत हूँ उनके सौजन और परदुख कातरता की मिसाले आपको इस अंक में जहां तहां एक सुत्र की तरह मिलेंगी और तमाम लोगों ने इस विशशांग के लिए बड़े ही मनोयोग से अशोकी पर लिखा तो मित्रो यह प्रसंग बस कुछ ऐसी बातें थी कि जिस और इशारा करना आवश्यक था किस तरह से अलका जी और शोक सिक्सरिया जी को याद करती है तो आईए हम अब यतिश कुमार जी के पास चलते हैं और उन्हें इस्क्रीन पर लाते हैं यतिश जी नमस्कार हार्दिक स्वागर और पंजी नमस्कार और चन्सुलब पुष्टकाले का अभार की मुझे बौका दिया अपने अलका जी के इतने विस्तृत साहित के ऊपर थोड़ी सी बात रखने की जी कि हमें अच्छा लग रहा है यतिश जी कि जिस तरह से आपने समय निकाला और इस संबाद के लिए यहां पर उपस्थित हुए अच्छा लग रहा है और आपसे अंडरोध है कि अलका सराबगी जी पर और उनकी रचना जगत पर अपनी बात रखें किस तरह से और किस रोप में यहां आप ही तैय करें यतिश कुमार जी स्वादर जी बहुत बहुत धन्यवाद अरपन जी आज का जो मेरा सत्र है उसको मैं तीन हिस्से में विवाजित करूंगा एक कॉलकता और अलका सरोगी उसके बाद हम जो कव्यात्मक्त समिक्षा कह रहे हैं लोग कविताई मैं कहता हूं वो कलिकता वाया वाइपास के उपर जो मेरी लिखी हुई कविताएं है उस पर बात और पार्ट दोनों करूंगा उसके साथ साथ मैं चलूँगा थोड़ा सा आगे कुल भुशन का नाम दर्ज की जी पर बाचित रखूंगा और साथ ही साथ जो भी संस्मरनात्मक मेरे साथ उनके जो भी संस्मरन है उसको मैं साजा करता चलूँगा तो आज दुरलग ऐसा दिन है कि असोग सिखसरिया जी के बिना तो वैसे भी मैंने आज तक अलका जी को कोई भी इंट्रिवू देते नहीं देता है मैंने उनके लगबख सारे इंट्रिवू पढ़े हैं क्योंकि दो साल पहले मैंने उनका इंट्रिवू खुद लिया था आमने सामने में अलका जी का तो उनको उनके असोग जी को इसमिर्ति नमन करते हुए मैं आगे बढ़ूँगा एक और सक्स है जिनका मैंने देखा है अलका जी को हमेशा याद करते हुए वो हैं पर्मानन सिर्वास्तर और जैसा कि मुझे याद है कि अलका जी ने बताया था कि वो जो पांडुलीपी थ इतना नहीं सराहा तो उन्होंने पर्मानन सिर्वास्तर जी को भेजा और पर्मानन सिर्वास्तर ने बोला इसको जस्के तस ऐसे ही छाब दो तो ये दो सक्स का बहुत अहम रोल है अलका जी के काव्वे और साहित्तिक जीवन में तो इन दोनों को याद करते हुए हम आगे अलका जी और क्छफ्थ एक दुषरे के पूरख रहे हैं ह இ ज का पुरा सहित्त जो और जगत जो है वो बितान जो है वो लंबे इतिहास को अपने साथ कहता है लेकिन उनके पांप सात साथ जो उन्होंने उतिहास नहीं तो मैं एक करके आपको कौनकता और उनकी की कउल्का कालका चूते वे चलूँगा जैसे पहली कहानी अगर मैं लो तो आपकी हसी आपकी हसी कौकता के जो महाविशिशांग पत्रिका थी उसमे रविंद कालिया जी ने छापा था तो यह यहां से इनके शुरुआत है पहला उपन्यास अंठान्वे में जो आया कालिकता वाये पास कालकाता का पुरा इतिहास है और विविन ने पहलू है जिसको मैं आगे विसे विस्तार से बताऊंगा तो तीन जनरेशन की कहानी और कॉलकाता यह करकता की पूरी कथा है इसके अंदर तो इसमें क्या आगे बताने का शेश का दंबरी में आप पाएंगे कि टैगोर की शव कि द harsh करें से को हलका हलका हलके होंके प्रश्टी भूमी है इसके अंदर क्लकाता का इसके बाद और हम आगे बढ़ेंगे अगले उपन्यास में तो कोई बात नहीं यहाँ एक सामानता है कि कोई बात नहीं viktoria गंगा जोह बच्छा यह चार-पांच चीजों की अ इर्दगुर्द पूरी कहानी है और मेरी कविता है जिसमें की एंजल की नजरों से वो भी विक्टोरिया के आसपास गुमती है कविता और मैंने देखा कि कोई बात नहीं का जो पहला पेज है उस पर भी विक्टोरिया की छबी है और विक्टोरिया में एंजल की छबी है तो मुझे बड़ा खुशी हुई कि वहां पर अलका जी ने पूरी कहानी केंद्र विक्टोरिया को रखा है आगे हम बढ़ते हैं तो एक ब्रेक के बाद उनकी किताब है कहानी उपनिया से उसमें वो कार्पुरेट कल्चर जो कॉलकता का है उसको लेके आती है और वहाँ पे गुरुचरम दास है बॉस और भट है उनका अधिनस्त तो बॉस और अधिनस्त के बीच के रिस्ते कैसे होते हैं और बॉस को कैसे समझना चाहता है भट और जो बैवसाइक वातावरन है कॉलकता का और मुनाफे की जो नहीं दुनिया रची जा रहे हैं कॉलकता के अंदर यह बिल्कुल अलग तरीके से अलका जी इसको लेके आती है हलाकि एक सच्ची जूटी गाथा जो उनकी उनका उपन्यास है उसमें जो दो किरदार हैं गाथा और परमित सान्यार कि कलकटा से रिपोर्ट सिली गुडी है लेकिन एसमें जो परमित है उस वह कई वार दोतीन जगा बताथा है कि उसके पिता कंगाली है और उनकी वह भाटा जो है वह जर्मन है और यहां पे भी कॉलकता जबकि पूरे उपन्यास में यहां केंदर पर नहीं है फिर भी कॉलकता से वंचित नहीं है यह उपन्यास और उसके बाद तो जो अर्पन्जी ने बताया है कि जानकी दस तेजपाल संस अब यह तो अध्मुत है कि आप देखिया अमेरिका अभियत नाम उसके बाद जो है नकसलबाद फिर विकिलिक्स का जो लीख हुआ इंफॉर्मिशन उसको लेते हुए एक आदमी जाए गोविंद जिसका नाम है जिसको बाद में जैदीब बोलते हैं वो पॉलकता आता है और अपना जो मैंसन है जिसका नाम है जानकी दस तेजपाल मैंसन उसकी और कॉलकता के बिविन पहलू को यहां पर लेके आ रही है अलकसर होगी और यह बहुत रोचक पन्यासे मैं इसमें यह देख रहा हूं कि वह लेखी का यह देख पा रही है कि भविश्च में जब एक्शुल में जब मेट्रो बनता है यहां पर बड़ा बजार और बाकी एर रहा है कि एक लेकिट का बहँष को कैसे बैख सकती है कौलकता के बहँष्ट को खासकर कैसे देख सकती है तो मैं देख रहा हूं कि वो कलकता को जीती है यहां पर उनोंने पढ़ाई लिखाई की यहींन All ned जो है रगविर साहे के कृतित्तों पे अपना पीएज़ी की उपाधी ली और पूरी पूरी जर्नी इनकी यहां रही है और वह करगटा को आज तक नहीं छोड़ पा रही है और इवन आने वाला जो पन्यास है गांदी और सर्ला देवी के केंदर में को रखते रखे हुए जो यहां एक और समानता मुझे देखी कि सर्ला देवी के पिता है उनका नाम भी जनकी कि APPLAUSE के मैं देख हुं कि सारे उपन्यास में सारे कहनीयों में और मुख्ख क्रजार रहा है अगर हम किशुर बावु को देख है, तो वो पुरा मेरा गांधी का कैसा influence रहा कॉलकता में सुभास का influence कैसा रहा और उने 148 तक का कैसे रहा और उने 144 से पहले तीन डो पीड़ी तक का कलकता कैसा रहा वो सब पे वो छूर ही है एक और बहुत अधुत्रा मैं दिख रहा था कि यह से अमोलक और सांतुम दो किरदार हैं कलीकता के तो आमोलक की जो मिर्थियू दिखाई है उन्होंने वह दिखाया है अईयोध्या में 6 दिसंबर जबकि आयोध्या का उतना ज्यादा असर कॉलकाता में नहीं रहा लेकिंग उन्होंने उस दिशाय को कॉलकाता में रहते हुए छुआ यह उनकी विश्यस्ता है और मारवाडी समुदाय और कॉलकाता यह दोनों को वो इस पूरे अपने लेखनी के यात्रा में लेखने की यात थोड़ा सा संस्मानात्मक चलूंगा कि मैं 2014 में मैं साहित में वापस आया और संयोग वस असोक सेक्सरिया जी उस समय हमारे बीच से गुजर गए जब मैं साहित में नहीं था और इस कारण मैं उनसे नहीं मिल पाया इस बात का मुझे बहुत-बहुत अफसोस रहे गाता हू क्योंकि अलका जी से जब भी मैं बात करता हूं मैं उनके बारे में उनके माध्यम से हमेशा जानने की बहुत कोशिश करता हूं वो एक अधुत शेश्या हैं और वो अपने गुरू को बिना याद किया मैंने नहीं देखा कोई भी शेशन उनका पूरा होते हुए जब कली कत करते हैं मैं जब 2016 के फंक्शन में हमारे निलांबर के काक्रम में तो मैं तब तक अलका जी को उतना पढ़ नहीं पाया था तो मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी उनके पास जाने की यह को मैं कैसे बताओं कि मैं अब थोड़ा सा मैं इस और मुखर हो गया हूं इस अधर थोड़ के लिए मैम आई थी तो मुझे बड़ा मुझे जिजख हुई है फिर मैं ने कहा नहीं मुझे मैं से बहुत कुछ समझना है क्यलकाटा में वह एक अस्तम है एक बल्कुल साहित्य की आधार है हम लोगों के लिए हम नए लोगों के लिए तो फिर मैंने उनको पढ़ना आपको बश्राइन सब्सक्राइब शरहुत है कि आप लगता ही नहीं कि यह साहित्यकार से बात कर रहे हैं जिनको से काढ़ना पुरुषकार मिला हुआ है जो अनॉर अब देस्टार आफिजी के विलियर के समाज से नवाजे गई हैं और बहुत सारे समान को मिले हैं एक और चीज़ मैंने देखा है अलका जी में एक बच्पना पूरा बचा हुआ है वो अपने अंदर इतने गंभीर लेकिका है इतनी लेकिन अभी हाल में दिल्ली गया था दिल्ली में जो हाल में उन्हो हालफ नामे जो कहानियों का संग्रा है उस पे उसका विमोचन था मैं देख रहा था कि वो कैसे अपने अग्रजों या समकच से जिस तरह से मिलती हैं बिल्कुल उनका उनके अदर का बच्चा पूरा बच्ची जो है वो पूरा मरलब सामने होती है उस समय और जैसे वह मंच प उनसे और मुझे उनका सानिज मिलतर है इसे अदा और कोई क्या चाहेगा तो फिर जब काली कथा वाया वाई-पास पढ़ा मैंने तो ऐसा कम होता है कि कोई किताब आपको इतना करशित करें कि आप कविताई पर उतर आएं तो हालहां मैं अगर रेशियों देखूं तो कल ल और आशा है कि आपको पाट के दौरान आप अगर यह किताब पढ़ी होगी तो आपको खलके हलके हलके फुहार कानुहब होगा उस कहानी उस पन्यास के अंश का मैं शुरू कर रहा हूँ काहानिया तहों में लिपटी होती है यूं कहानियां कभी खद्म नहीं होती के लहरे जहां तक जाती है जहाग की लकीर खीश्ती चली आती लहरे जहां तक जाती है जहां की लकीर खीशती चलि आती है समय की लहरों से खीची लकीरे माथे पर दिखती है जहां कहानियों का जखीरा है और जीवन पुनरुक्ती है और एक सपनिली पुनरुक्ती सतर्वे साल में जाकर होश आया कि लोग पहचानते ही नहीं इन दिनों खुद की ही खोज में बेयावाज टहल रहे हैं जब कभी होश आता है इसमिर्तियों के खेत लहलाने लगते हैं दरसल दीता हुआ एक भी लमहा मरता नहीं दीते समय की मदमख्या शहद शुपाए गूंती हैं हवेली के सपनों में ऐसी गर्म हवा चलती है कि उसंकर रखते हवेली के सपनों में ऐसी गर्म हवा चलती है कि उसंकर रख दे हवेली के गुंबत पचड़ते वक्त पैर फिसल जाए तो वह सड़का भी नहीं रहता गिरकर लोग मरते हैं हवेली की समिर्थिया नहीं मरती हवेली चड़ना एक लथ है जहां से गिरने के बाद भी रखत बीज सौंप दी जाती है आप देखेंगे इसमें तीनों पीड़ी बार-बार कॉलकता आते हैं फेल होने के बाद भी तो रखत बीच सौंप दी जाती है समय के हाथ लोग चले जाते हैं आदितें साथ रहती है और पुस्टायने शिंखला चलता रहता है आगे चलते हैं खपरैल से हवेली के बीच यह पुरी यात्रा जो है वो खपरैल से हवेली की है और हवेली से फिर आत्मिय चिंतन की है तो खपरैल से हवेली के बीच शहर से शहर के बीच आकाश अपनी सक बदल लेता है खपरेल से हवेली के बीच, शहर से शहर के बीच, आकाश अपनी शक बदल लेता है, मिट्टी की तासीर, हवा की महक, शहर का अहसास बदल देती है, शहर कोई हो, शहर कोई हो, रुक कर छूलो, तो अपना हो जाता है, निर्वासन में आसन लग जाए, तो वह वास में बदल ज के message a you will be cogn к माई घर लोटना तक निवशन्व वाफसी तो गंगा को अपना लेते हैं और खाली हांथ नहींosa और इस बात से अन्भेग। कि यह शास्वत सच है कि खाली हांत आना है और खाली हांत ही जाना है। पिता कहीं नहीं जाते। पिता कहीं नहीं जाते अपनी चोटी चोटी आदतों में जिन्दा रहते हैं। आदतें जिन्दा हूं और जिद वही पुरानी जैसे पिता जी उसके वापस आते हैं फिर से कलकता जीतने के लिए तो आदतें जिन्दा हूं और जिद वही पुरानी तो दुर्भाग भी शौभाग के शक्ल एक्तियार कर लेता है विपरीत समय के फेरे में शब्द अर्थ के साथ हेरा फेरी करते हैं अभाव भाव को महसूसता है नफरत प्रेम की तफसील होता है नफरत प्रेम की तफसील लेता है ये शब्दों का जादू ही है यह शब्दों का जादू ही है जो मुलम्बा बन धीरे धीरे मुस्कान उगाती रहती है मुलम्बा और मुस्कान जख्म की आदत है और इस तरह जीवन में हरापन जिंदा है आगे बढ़ते हैं अब आगर अभी तक की जो कविताई है उसको ध्यान दीजेगा तो वो कहानियों को अपने बैग्राउंड में लेते हुए चल रही है कि अजीब शहर है अब देखिए अजीब शहर है जहां बरसाद के पानी का भी फाटका चलता है उसको पता है कोलकता में कितनी बाजियां उसमें खेली आती थी और बादलों पर भी बाजी लगती है अजीब शहर है जब बरसाद के पानी का भी फाटका लगता है बादलों पर भी बाजी लगती है तारीख के मसले के साथ यहां सदी भी कौम के हिसाब से है अब देखिए दो लाइन वहीं से निक मसले के साथ यहां सदी भी कौम के हिसाब से है तारीखी गल्तियां धर्म पर हमेशा भारी पड़ते हैं संसकार की जड़ें आदम के भीतर से होते हुए पीडियों के पिछवाड़े तक जाती है संस्कार की जड़ें आदम के भीतर से होते हुए पीडियों के पिछवाड़े तर जाती है मुक्ति का मार्ग आसान कहा है शहर कब का बदल गया जहां औरतों की सडकें छटे होती थी इस किताब में बखु भी लिखा गया है कि कैसे चीनी लाने के लिए घी लाने के लिए इस तरह यहां छटे छटे चली आती थी पूरा पूरा का पूरा बाजार छट पे ही हुआ रहा था इस संदर्व को मैंने यहां समेटने की कोशिस की है कि शहर कब का बदल गया जहां औरतों की सडकें छटे होती थी अब छटों को भी पाट दिया गया है और सडकें भी दरवाजे के साथ बंद है कितनी सडकें उस समय कितनी चौड़ी थी फोटोग्राफ बताता है और आप अगर देखेंगे कि आज वही रोड ब्लॉक है खासकर अगर हाई कोट वाला जो एरिया है आप दिन में जाहिए अलग रात में अलग आपको देखें तो आगे बढ़ते हैं कस बीने जादूगर्नी होती है बंगाल की और ज्यादत और कॉलकता की उससे भी ज्यादत उनकी जटो से निकल भागना आसान नहीं यूरेशियन यूरेशियन आपको पता है कि अंग्रेज और हिंदू से जो बाइपरड़क्ट है यूरेशियन उनको कहते हैं यूरेशियन कभी इस शहर का सच रहा होगा हजारों कहानियों का शहर परबुद्र लोगों की नगरी जहां र कि इतना और आशंका का गर्जोड है यह पर्तों में रहती हैं हर समय आशंका में जीने वालों के शहर से और नाल काटना कहां आसान इसलिए आप देखेंगे पीड़ी की पीड़ी इस शहर से आज भी यूड़ी हुई है आगे बढ़ते हैं शत्रू का चेहरा देखते देखते आचानक अपना चेहरा दिख जाए तो धुआ कमरे के भीतर घोसाता है सपने दुनलके हो जाते हैं जीवन में छूट गए लम्हे कांटे से टसकते हैं हौल उठता तो आंगी तक भीग जाता है सत इतना करीब होता है कि नजर नहीं आता आखें बस डबडबा जाती है जो कभी पुरानी चीजों को नए में बदलने का हुनर रखता रहा वही अब इस मृतियों के बक्से से वही अब इस मृतियों के बक्से में खुद कैद होगा जो हो जाना चाहता है इस अंधर आपको बहुत भी याद आएगा कि किशोर बाबू कैसे अपने स्मृतियों में वापस आते हैं और जो पूरा उपन्यास का कत्थन है जो तरीका है कत्थ है वो इस मृतियों से हो करके बार-बार गुजरता है दिखावे के रास्ते पर मति भ्रम भी बाट जोते रहते हैं अभिमान चस्मे में फिट बैठता है अब जक्म नहीं दुनिया हरी दिखती है अलका जी आपको नमस्कार आप सुन रही हैं मेरा वह भागए है आदमी अपने अंत के पहले जूतिश बन जाता है इसका बहुत अच्छा संदर्ब अलकाजी लिखती है वा द्यास में 呢 कि अपने अंत के पहले जूतिश बन जाता है सबकी चिंता उसके अंत को खिसकाने लगती है और इस ये उपन्यास का बहुत अहम इंसा है सब की चिंथा उसके इंथ को खिसकाने लगती है मैं आगे बढ़ता हूं कि नदी को याद करता हूं हर-हर गंगे की आवाज आती है गंगा लोटे में सिमट आती है मा के रूप निराले होते हैं गंगा मा लोटे में सिमट आती है एक आवाज में और मा के रूप निराले होते हैं सबसे बड़ी शिक्षि का और सेवी का मा जिसकी रंगीन ओढ़नी घूटी पर अचानक एक दिन टंगी रह गई फिर कभी उसके काम नहीं आई मा की दुनिया ऐसी फैली कि पिता इस मृतियों के जाल में कैद दूर धूल दूसरत नजर आए मा की इस मृतियों में टटका कच्छे दूद की महक आज भी मेरे होट पर फैल आती है इस मृतियां लहला हावट की है पिता उस लहला हाट में गुम हो जाते है बड़े भाई बहुत मारमिक है यहां का संदर जब बड़े भाई हम लोग उसके सामने से निकल जाते हैं मा बिमार रहती है पिता नहीं है साथ में वहां को मैं समेटनी कोशिस कर रहा हूं कि बड़े भाई चादर की तरह होते हैं और ऐसा लिखते समय मैंने अपने बड़े भाई को भी उतना ही याद किया क्योंकि मैं अपने भाई को कभी वैसे अपना प्रेम नहीं चादा पाता हूं आज इस चार पंक्तियों के द्वारा भाईय मैं आपको अपनी सम्वेदना संप्रिशित कर रहा हूं बड़े भाई चादर की तरह होते हैं तुम्हें ढके ओड़े रखते हैं वो आसमान और सडक एक साथ दुनों बनना चाहते हैं जीनी चदरिया बनने से पहले उस अंतिम छण में मा का हाँथ छोटे के हाँथ में रखते हैं भाई सच में पिता वाली चट से कम नहीं होते हैं कलातीत जीवन की खोज में हम लगे रहते हैं अगर ठीक से पहचान लो तो मेलती हुई तुम्हें पहचान लेती है आगी बढ़ते हैं एक दू कबता और हैं कि हार और जीट सिक्के के हिट और टेल की तरह अपने माइनें बदलते हैं हार और जीट अगर का कोई मतलब नहीं होता सिक्का उचलता है और दोनों के अर्थ एक हो जाते हैं कोई दुनिया छोड़ कर जाते हुए कहती है मैं जीत गई कोई इस फानी दुनिया में रहा कर करता है मैं हार गया चोड जितनी पुरानी हो उतनी ही टीस्ती है ये जो चार लाइन में अभी पढ़ने जा रहा हूं ये अलका जी ने ऑनलाइन मेरे सामने पढ़ा था और मुझे याद है वो फचंड मैं कभी अपने जिंदगी में नहीं भूल सकता जब मेरी चार पंक्तियां जिस उपन्यास से जनमी उसकी जनक इन पंक्तियों को पढ़ रही है ये चोड जितनी पुरानी हो उतनी ही टीस्ती है तिक्तता से शहत बनाने के सपनों में डूबा वह देर तक जागा हुआ एक परिशान आदमी है वह देर तक जागा हुआ एक परिशान आदमी है दिन के सवाल रात के डर की असलियत अंतरद्वंद सपनों में उनिंदी लेते हैं और हार जीत का मतलब फिर बदलने लगता है सपने दरसल सिर्फ स्वापने उठते ही खत्म हो जाते हैं दिशाहारा नहीं था वा सिर्की चोट थी पर वो अभियंतर में टहलता और आभियंतर की बाते करता है उसके यथार्त में हीरों बदलते रहे सुभाश गांधी नहरू और फिर हिटलर एक दिन अचानक उसे इन सब के चेहरों पर सफेद बीठ का तिलक पसरता दिखा देरसल सारवजनिक अपमान मरने के बाद बिछाने चोट था बहुत बड़ी पंक्ती है जो संभवता वालकाजी के उपन्यास की देन है लेकिन इन पंक्तियों को पढ़ते समय भी महसूस कर सकता हूँ मैं कि इस उपन्यास का फलक कितना बड़ा है आगे बढ़ते हैं एक खुली हुई हसी एक खुली हुई हसी वर्सों के कसाब को पी जाती है पुराने दोस्त बटकावा भाई पुरानी प्रेमिका मिलते ही बस एक हसी पाड़ देती है सारी दरारें हसी दरसल हवा नहीं है हसी दरसल हवा नहीं है पर उतनी ही जरूरी है हसी दरसल हवा नहीं है पर उतनी ही जरूरी है और हसी का चूकना कम ख़तरनाग नहीं मदद के साथ जरूरी है साधन की शुदता व्रिक्षों के साए अद्रिश होने से पहले बहुत लंबे होते जाते हैं और हर शक्स के भीतर शुन्यता अपने दाइरे के साथ उपस्तित है इसका घटना और बढ़ना एक साधरन आत्मी की कथा है और यही पूरा जो अपन्यास है इसका सार है आगे बढ़ते हैं हम किसी एक को खोते हैं पर उस खोने का नाम अनेक होता है हम किसी एक को खोते हैं पर खोने का नाम अनेक होता है एक मुर्दे को निकलते देखो गौर से देखो यह अरथी तुम्हारी हमारी भी है एक दिन देखने के लिए दूर खड़े ना बचोगे, एक दिन देखने के लिए दूर खड़े ना बचोगे, हर एक अर्थी के साथ थोड़ा सा मैं भी मर जाता हूँ. मरना कुछ इस तरह है जैसे किसी ने बस म्यूट कर दिया है, मुक्ती भी टुकडों में मिलती है, डर और लज्जा से मुक्ती मिल जाये तो लोग पागल करार देते हैं. जान गया कि जीवन में अपवाद, जान गया कि जीवन में अपवाद, तिक्तता का और समय घुल जाना है. इस देश की समस्या भी अजीव है, ना त्याग ना. घर में कबाड, शहर में कबाड और मन में भी. सत्य भीतर है, रूप में नहीं, सद्यों ने रूप को स्विकारा और खोशते रहे कि सत्य ना जाने किस रूप में मिल जाये. और यूं अंगड़े इश्वर इस मिर्तियों से निकल धर्म के कबाड में दाखिल होते रहे. लौकी के खोल को सुखा कर एक तारा बनाता हूं, मानुस को भी इसी गती से गुजरना है. मैं इस लाइम को फिर से पढ़ रहा हूं कि लौकी के खोल को सुखा कर एक तारा बनता है, मानुस को भी इसी गती से गुजरना है. एक तारा और दो तारा बावल और दर्वेश दोनों को अंतता एक राग हो जाना है. पलकों की तरह और इस्थिर बिपलभी बन में भी सिर्फ और सिर्फ साथि चाहिए. इस्थिर जल में जलकुम्भी जड़ और लताएं होती हैं. उनमें मचलियां नहीं फस्ती, मनुस से फस्ते हैं. उनमें मचलियां नहीं फस्ती मनुष से फस्ते हैं उस तालिकाओं के चौखानों में कैद दिख रहा है छटपडाता नया भारत टायर से दब गए कुटों की संख्या उस शहर के विकास की गती दर्शा रही है भूक जब अतड़ियों को खाने लगती है तब जिस्म का ख्याल नहीं रहता चेहरा रोता है बिना आंसूं के अब सब बाजार है इससे ज़्यादा कुछ नहीं रोज रोज दुख देखो तो दुख का स्वाहनन होने लगता है तल छू लेने के बाद दुख भी तैलिये लगता है संख्याएं समस्याओं को निगलती नहीं छुपा लेती है फिर दुख खा सुख कम या ज़्यादा नहीं संख्याएं कम या ज़्यादा खुती रहती है बहुत अंतिम की तरह फिर अंतिम कविता है और सार की तरह इसका बता को लीजिए कि एकता हो या भाईचारा सब एक रंग के इंतिजार में रंगरेज के इंतिजार में है तक्सीम देश एकता हो या भाईचारा सब एक रंगरेज के इंतिजार में है तक्सीम देश धर्ती पर कोहराम भकमरी मुसीबतों की बाढ़ है पर आसमान ग्रलिप्त है इंदर धनुस का दाइरा बढ़ाने में परास्मान ग्रिलिप्त है इंद्र धनुस का दाइरा बढ़ाने में वो थान पतन और फिर पुनर थान सिर्श्य चक्र की गती नहीं बदलती जुट पुटी चेतना की खोज में सत्य के पुंज जर्मुट से जाकते रहते हैं यहां उजास वृत बन रहा है जो वहां कितना दिख रहा है कि धर्म हिटलर से बड़ी सकती है कि धर्म हिटलर से बड़ी सकती है वहां भी परचम में स्वास्तिक ही लहराता है वहां भी परचम में स्वास्तिक ही लहराता है सभी धर्मों से गुजरते हुए मासूशता हूं कि गरंथों का सार गीता में समाहित है और अब उसी को पढ़ता हूँ दरसल गीता धरम गरंथों का बाईपास है जिन्दगी को देखनी की नजर अता करती बाईपास जब सारे रास्ते जाम हो जाते हैं तब बाईपास ही एक मात्र समाधान है मंजिल वाया बाईपास तो ये कुछ का बिताएं थी कोई लंबी थी लेकिन इतने बड़े फलक के उपन्यास को समिटना मेरे बस में नहीं था शायद इनकी अलका जी की लेखनी ने अगर साथ ना दिया होता तो ये कविताएं आप तक नहीं पहुँच पानती और मैं थोड़ा सा एक और किताब जो कुलबुशन का नाम तरज कीजिये है उसको छूना चाहूंगा क्योंकि ये किताब बहुत जरूरी किताब है जरूरी उपन्यास है जिसमें विस्थापन वैसे अलका जी के हर एक उपन्यास का पक्च रहा है चाहे वो देश के अंदर का विस्थापन हो देश के बाहर का विस्थापन हो लेकिन विस्थापन खोज आइडिन्ट्री क्राइसिस ये चीजें हमेशा से अलका जी के साधरिया अलका जी से बात करते हैं मुझे एक और चीज हमेशा महसूस हुई कि अलका जी की लेखनी में कोई इस्तरी नहीं लिख रही है पीछे से वो एक लेखक है और वो वस्तु विशेश को में घुल मिल जाता है लिखते समय और वो साहितिक सत्ता से दूर रहना सिखाती है हम लोगे को और मैं इसलिए भी उनको बहुत आदर करता हूँ कि जो एक साहितिक सत्ता का जो एक औरा और एक परीधी खीची हुई है उनको उसको बेधा है और अपनी लीक पे वो चली है तो हम आगे बढ़ते हैं कि डेढ़ चपल पहनने वाला एक किरदार है कुलबुशन जायन हलांकि मैं बहुत समय लेचू कहूँ लेकिन फिर भी मैं इस छोटी सी टिपन्नी अपनी देना चाहूँगा इस किताब पे कि बांगलादेश, पाकिस्तान और भारत के तिर्कोणिय संगहर्स में बढ़ते नामों को दोबारा दरज करने की बहुत शांदार कोशिश है है उपन्यास काल धर्मिता को समेटने का पुर्जोर प्रयास जो लगभख टाइम मसीन की तरह काम करती है इस सुपन्यास के खास बेट है भूलने का बटन जहां तक मुझे याद है कि श्यामा को किसी बाबा ने बताया था कि ये बटन ऐसा है कि तुम भूल जो तो तुम्हें कोई दर्द नहीं महसूस होगा ये निर्वान के रास्ते के पहले की प्राप्ती होती है नॉर्मली बट यहां पे कुल्भुशन को ये प्राप्त हो गया श्यामा के द्वारा तो उपन्यासी खास भेट है बुलने का बटन जो दर्शन का एक अलग भलू लिए यह एक अचुप दवा की तरह रचा गया है जो विरले लोगों के नसीब में होता है कुल को मिटा करके यहां पे एक संत के मनभाव से चल रहा है कुल्भुशन और अब वो भुशन बना फिर रहा है कि यहां पर इस किताब में प्यार जो है वह चंब्रे के रंग से निजारत नहीं होता इस कहाने में कई बार यह अच्छा लगता है और लेकिका ने इस पाकिस्तान जो बंगलादेश का पार्ट है कुस्टिया वहां के बाउल संत लालंग शाह फकीर का संदेश ना हिंदू जो की मुझे गुंगी रुलाई का कोरस की याद दिलाता है तो यह संदेश यहां इस किताब में आपको पूरी तरह से मिलेगा और इस उपन्यास में हमें खास काल खंड का बोद कराएगा जो एक बहुत ही भयानक दोस्वारियों से भरा पड़ा है एक सीधे साधे इंसान क कि जिन्दगी में इतनी प्रिचिंदगी कहां से है यह प्रश्ण बहुत ही पहला प्रश्ण आपको एक पाठक के तौर पे दिखेगा हर मोड पर अपनी दोस्ता साबित करता हुआ हुआ कृदार आगे बढ़ता है और वो उसकी आदत में सुमार है कि वह आपके इतना इस उपन्यास में किरदार को ढालनी के लिए सांचा कहां से लाही होंगी यह मैं हमेशा सोचता हूँ विश्मित करता है मुझे यह सोच मालवीका एक बहुत ही मारमिक दिर्श है लगबग रो पड़ा था मैं इस अंस को पढ़ते समय कि मालवीका की मुखागनी के समय डोम को उसकी घड़ी देना सुचता हूँ यह किरदार और उस पर यह दिर्श है गढ़ते वक्त अलका जी को कितनी कठनाई हुई हूई कि कैस इसे फ्रेम को गठना कुलबुशन अजीव है बड़ी बड़ी चीजें उभार में दे देता है और चोटी चीजों की चोरी करता है उसके दिल और मिजाज को समझना उतना ही मुश्किल है और स्यामा को हरे पत्तर की अंगोठी मा से चोरी करकर देता है एक लाग का चेक माया प्रेम का नहीं है बहुत मुश्किल है मल nomination बहुत सारे फ्रेम उसके अंदर है और वह situation के south the frame को तो बदालता रहता है श्यामा, हमला, अली और कुलपुर्शन ये चारों किरदार कैसे गुते हुए एक ही माला में और मुझे याद है कि जो है कहा गया था नामवर्जी ने कहा था जब कलिकता के बारे में की कलिकता जो दिखा रहा उसको मत देखिए उसके पीछे देखी जाकर कि वही बात मैं यह तोड़ा सा इसको मुझे यहां महसूस हुआ कि यह चारों किरदार मत देखिए जो उसके अंदर की माला पिराई गई है वो दहगा नहीं दिख रहा हां में से किसी को समय कि लिला आप रमपार है वो सपने देखता कोई है यतार्त भोगता कोई और है ऐसी चीज़ें आपको इस अपन्यास में मिलेंगी एक जिगा बड़े ग्यान की बात वुशन की मा कहती है कि चाहीं कितना भी ग्यान हो तुमारे पास पर गर खुश रहना है तो बुद्ध बन के रहूं यह लब एक ब्रह्म ग्यान की तरह मैं इसको समझता हूँ और अनिल मुखर जी का यह कहना कि बहुत जरूरी सांकेतिक संदेश है कि खेल के बीतर खेल होता है इसमें एक एक लाइन ऐसे हैं जिसमें कि जीवन दर्शन आपको मिलता रहेगा ना बदलना समय के बदलने की मोहर है इस उपन्यास में और कुल भूशन में भूशन और फिर गोपाल चंद्रदास और फिर कुल भूशन दर्श करने की छटपटाहट यह यह स्री सिक्वेंस आपको आपको छटपटाहट में बदल देगा यह पूरी जर्नी जो उस सरफ से होके आई है बंगल गोटी और फिर रिफ्यूजी यह सब देखते देखते आपको बहुत परशान होगे इस उपन्यास में जातिवाज की बारीकियों पर भी प्रकाश जाना गया है जैसे कि तांती धोबी और जुलाहे यह तीन शब्द बहुत आसपास के सब्दें लेकिन उसमें बहुत ज्या घरों में कपड़ेद होता है कि सब अलग अलग नजर किसांचे के लोग मली का नामकरण भी देखिए कितना सुन्दर तरीके से हुआ इसमें प्रेम संदेश शुपा हुआ है जो मैं गुमिरुलाई का कुरस की बात कर रहा था वो चीज मुझे यहां पर देखी कि मली का ना मुहमद इसलाम एक कटिंग परिक्षा का नाम है आप इस करेक्टर को बाद में दखेंगे कि जो अंतता अवल दर्जे से पास होता है और मानवता की विजह होती है जातियता सिर जुकाती है यह उपन्यास ऐसे उपन्यास जो आपको संदेश दें जीवन संदेश दें और आ करें मिल मालिकों और मिल की बदलती परस्तितियों को को भी लिखा गया है वर्नर किया गया है बदलता सामाद जाती के जाती है संविकरन कानुनी बदलाव पूरे परवेश के घट gefणभनाव का संकरन चितरत विस्यनलीरेशिन उस दस्तावेज है उस समय का पूरा पूरा यह जो चालिस साल के समय का पूरा यह दस्तावेज है उपन्यास को बिल्कुल मुझे याद है मैंने इसको बहुत थार के पिया बहुत पड़ा मैं इसको इस तरह से कहना चाहूं को कि इस उपन्यास को बिल्कुल गरम दूद की तरह फ लिंक miss कर जाएंगे और बार बार आपको rewind करना पड़ेगा बार बार forward करना पड़ेगा मैं जो अभी कहने जा रहा हूं बहुत good बात है इस उपन्यास की समय जैसे जैसे बंद समय जैसे बंद नल से टप टप बहता है और फिर अचानक जैसे लगता है कि पाइप फट गया यह यह कुल वशन की मोगोली बेटी का जाना कुछ ऐसी घटना है कि जैसे कथा चल रही हलके हलके ओएक आएक आप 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 चोटिल हो चुके हैं पढ़ते पढ़ते इस जगह करके आप रोदेगें अंत में निर्वासन एक मार्मिक गीत है यहां रिफ्यूजी टिड्डियों की जमात है जो इस मिर्थियों के तोते बनकर उर्ती रहती है मार्मिकता के इंतहा इतनी है कि अनील्दा की जिंदगी श्यामा मल्ली अमला तीनों का किरदार उतना ही आते चलते हैं और कुलोशन से बड़ा पक्ष मुझे लगता है ऐसा मैं गलत भी हो सकता हूं कि कुलोशन से बड़ा पक्ष श्यामा का है और एक पंक्ती पर देर तक रुखा रहा और यहीं पर मैं रुख जाओंगा इसलाइन के बाद इसलिए इसको मैं इस तरह से ही कहना चाहता हूं कि एक पंक्ती पर देर तक रुखा रहा जहां लिखाता कि सारी लड़ाईयां देह पर ही लड़ी जाती है और तब से समय के इस अंश में मैं अब तक टिका हुआ हूं और वलका जी की लेखनी ऐसे ही प्रेडित करती रहे और अगला उपन्यास जोंका आने वाल है मैं मैं आप लोग मुझ जैसे में लिखों को कुछ बोलने का मौकर दे रहे हैं इस बात के लिए बहुत-बहुत धन्यवाई परपंजी जी शुक्रिया यतियस जी इस बहुत भाव प्रवर्ण और सुक्ष बिवेचन के लिए और बड़ी बारी की में जाकर आपने अलकासराब्ली जी के इन उपरन्यासों पर चर्चा की और जिस तरह से एक कृतियां या इन कृतियों के किरदार एक कभी के भीतर अपनी जगह बनाते हैं और उसे आलोरित करते हैं उसे इस तरह से प्रेडित करते हैं कि वह कुछ लिखने को बिवश्व हो जाए तो यह रचनाओं की जो आपसदारी है साजेदारी है जुगलवंदी है यह भी बहुत खूब है तो एक वार पुना है आपका धन्यवाद इस बहुत सार्थक वक्तब्य के लिए थस्तक्षेप के लिए और आपने उचित ही पर्मानंद शिर्वास्तप जिक की बात की उनकी याद दिलाई और संयोग देखिए कि मैं भी इन दिनों गोरखपूर में हूँ वही गोरखपूर जो पर्मानंद शिर्वास्तप जी का और इसके लिए तो आपने बात की ही और कलिकता की भी बात की कहानियों को भी बेलागातार पढ़ते रहे उनके उनकी दूसरी कृतियो पर चर्चा करते रहे पर्मान शिर्वास्तप और दूसरी कहानी जो अलकासरावगी जी का दूसरा कहानी संग्रा है उसकी उस पर ब्लड लिखा उस पर अपने टिपने भी एक और किताब है पर्मान शिर्वास्तप जी की अतल का अंतरीब बहुत महतबोड आलोज की ये परमात श्वास्तव जी का तो उसमें भी कई ऐसी बाते लिखते हैं, अतल का अंत्रीप में कई यालेख है, तो एक अलेख है, जिसका सिर्षक है दिखिओंड बोलगा हूँ, एक मिझे जिसका सिर्षक है कथा का पुनर्यम, इसमें वे कई कहानी कारों पर बात करते हैं और बहुत अच्छी टिपणी वहाँ पर मुझे मिलती है मुझे लगता है कि उस उन पंक्तियों को यहाँ पर रखा जाए वे लिखते हैं परमानुश्रवास्तर लिखते हैं कि कहानी सूचना भी हो सकती है कहानी सूचना भी हो सकती है, समाचार भी, पर उससे अधिक भी, इसलिए विपर्यास विखंड़ उसकी शर्त है अलका सराबगी दूसरी कहानी लिखती है, एक कहानी लिखी जाकर दूसरी हो जाती है एक कहानी लिखी जाकर दूसरी हो जाती है, छमा करो है बत्स, दिवेद्र का धंग और है गितांजली श्री जिसे नामालूम सा स्फुरण कहती है, वही है कथा का नया जन्द एक त्रासद संगीत, एक त्रासद संगीत कई बार कथा के कायांतरण में सहाया है परंपरा की दूसरी खोज हम लोगों ने इस बार का थीम रखा था निलांपर का, और मुझे लगता है कि परंपरा की दूसरी खोज का इससे सुंदर उधारन, अलका सरोगी, सुंदर उधारन मुझे नहीं दिख रहा है, और उनकी एक और टिपन्नी है, दो लाइन दो पंक्ति की जो मैं यहां पर बताना चाहूंगा, वो कहती हैं कि मुझे हर तरफ दिखता है हाशिये पर होने का दर्द, और आप देखेंगे उनके सारे उपन्यास में, वो सारे किरदार जो हाशिये पर हैं, वो हैं, चाहे आने वाला उपन्यास भी, आप देखें जो गांधी के मूल धारा से हाशिये पर चली गई, उसको वो लेके आ रहे हैं, तो वैसी वैसी लेखी का जो कहती हैं, और वही करती हैं, वही लिखती मुट हैं आप जी मात जी एक बार मैं उन्में त्रों के नाम ले लू जिनकी टिपड़ियां हमें यहां मिल रही है अच्छा लग रहा है और लोकी आदव जी शाहित जमाल जी मुन्ना राय विवेक चत्रुबेदी राजेश पती भारत द्वाज कपिल उद्यवानु पांडिक प्रियाक शुक्ल सब्सक्राइब बिल्कुल आये थे बिल्कुल आये थे मैं अभी निजस चल रहा हूं कपिल उद्यवानु पांडे जी पिड्यांका नारायन जी हंसराज पूजा सिंह मौस्वी प्रसाद आनंद गुपता आशिश्क मार्शौ मनो ज्या जी हंसराज प्रभात मिलेद प्रियाग शुक्ल जी सुमति सक्सेना लाल जी वे भी कह रही थी आपकी कविताओं को सुनत खकी करें या कहानी पर कवता लिखने वाले पाठन की वाह और शिप्रा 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 भाटी जी और तमाम लोग आशिश कुमार शौग और संगसार सीमा जी पवन सी और कुछ एक नाम लेले इधर से भी जी कई नाम शूट जाते हैं क्योंकि अलगत जगों से चीजों कूले ना पड़ता है जी और देखिए अलका जी एक बेहद महतुवर्ण पंक्ती अशोक सक्सरिया जी की यहां पर उद्रिद कर रही है अशोक सक्सरिया जी लिखते हैं एक जगा कि मर्म ही धर्म है मर्म आपकी किसी बात पर अलका जी यह पंक्ती लिख रही थे मर्म ही धर्म है और यह तुक नहीं है तो यह अच्छा ही हुआ कि हम लोगों ने अशोक सक्सरिया जी से आज के इस कारिक्रम की शुरुआ की और उन्हीं की बहत महतों पंक्ती से हम लोग इस संबाद को विराम दे रहे हैं मर्म ही धर्म है और यह तो नहीं है साहित में इन तमाम चर्चाओं में हमारे जीवन में यह मर्म बचा रहे हम लोग लगातार एक दूसरे को लेकर एक दूसरे के भीतर जांकते रहें सजग रहें सहज रहें और जो जिन बंचतों की बात कर रहे थे जिन उन अलग कर दिये गए लोगों की बात या जिनको समाज किसी और निगाह से देख रहा है ऐसे किरदारों को ऐसे लोगों को जिने बागल तक कह दे रहे हैं लोग उनके भीतर जांकर उनकी कहानियों को जो लाने का जो एक कर्म है जो उस ब्यक्तित्म में इस तरह के ब्यक्तित्म में उतरने का जो एक भर्म है यह कोशिस बनी रहे जितनी संभव हो इनी बातों के सा आज के इस कारक्रण को विराम देते हैं अलका सराव लिजी पर यह जारी है कल एक नई कड़ी में पुना मिलते हैं नमस्कार धन्यवाद यतिस्टुमाज शुब्राद शुब्राद